Entrance exam, competition exam, UPSC, MPPSC, SSC, railway सभी प्रकार की प्रतियोगिताओं परीक्षाओं के लिए प्रवेश परीक्षा के लिए हमारे वीडियो को लाइक करें और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन प्रेस करें, जिससे नए नए नोटिफिकेशन आपको मिलते रहे। तो रेडी है ना एग्ज़ाम देने के लिए? तो रेडी हो जाइए। तो हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों मैं प्रवीण कुमार। दोस्तों आज हम बात करेंगे कि अभी तक हमने बारहवीं का पेपर दिया और अब हम एंट्रेंस का पेपर देने जा रहे हैं या फिर सिविल सर्विस का पेपर देने जा रहे हैं प्री का। तो दोस्तों आप कई सारे ऐसे पेपर दिए होंगे जो दूसरे साइड का रहते हैं, मतलब कि जैसे बारहवीं का पेपर देते हैं, मगर आज हम वो पेपर से आपको मिलवाना चाहते हैं जिसमें आपका एंट्रेंस और प्रीलिम्स कंप्लीट होगा। तो हम देखेंगे और फटाफट। तो दोस्तों अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर लें और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन का बटन प्रेस कर लें जैसे नए नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो दोस्तों हम स्टार्ट करते हैं। दोस्तों इसका नाम आपको पता ही है कि इसका नाम है ओ एम आर सीट, ठीक है। तो दोस्तों जब हम entrance exam का पेपर देने जाते हैं या फिर कोई और अदर पेपर देने जाते हैं तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि इसमें इस तरह का गोला सा चिन्ह बनाना है। और दोस्तों ये एग्जाम्पल यहाँ पे आप देख ही रहे हैं कि एग्जाम्पल कैसा दिया है, ठीक है। और हम अच्छे से जानेंगे, वीडियो आप कंप्लीटेड देखिए। तो दोस्तों आप सबसे पहले क्या करेंगे कि काला पेन में इसको भरेंगे, काले पेन से। कई ऐसे दोस्त होते हैं जो पेंसिल से भर देते हैं और नीले पेन से भर देते हैं, तो उसका प्रयोग ना करें और जो वहाँ बताए गए निर्देशों का पालन करें जहाँ आप पेपर दे रहे हैं। तो तो दोस्तों हम इसमें तो बात करेंगे ही कि किसका किसका प्रयोग करना है, किसका किसका नहीं। तो हम देख लेते हैं कि कैसा क्या करना पड़ेगा। तो सबसे पहले आप क्या भरेंगे, आप यहाँ देख सकते हैं, क्योंकि आप भरने जा रहे हैं। अगर मैं सभी अभी से बता दूंगा सब कुछ तो आप वहाँ जाके घबरा ना जाएं, इसीलिए आप खुद देखें और आप खुद जानें कि क्या चीज़ यहाँ लिखा है। तो यहाँ लिखा है कि अपना नाम डालना है दोस्तों, ठीक है, नाम डालिए यहाँ, और नाम डालने के साथ सब कुछ करेंगे। आप अपना नाम डाल दिए। अब नाम डालने के बाद अब हम क्या करेंगे कि रोल नंबर देखेंगे कि आपकी रोल नंबर क्या है। तो यहाँ पे रोल नंबर लिखेंगे। तो रोल नंबर मान लीजिए कि आपका क्या है, एग्जाम्पल के लिए अगर हम देखें इसका रोल नंबर के बारे में, तो यहाँ रोल नंबर जैसे कि दिया है रोल नंबर हमेशा, नाम हमेशा बाएं से लिखेंगे और रोल नंबर हमेशा दाएं से आप लिखिएगा, जिसमें से कि जीरो आप अगर कहीं फंस रहा है तो कॉलम करेक्ट हो, ठीक है। जैसे कि सीट नंबर, ठीक है। और तो अब हम देखेंगे कि कैसे इसको भरना है। जैसे कि आपका रोल नंबर है यहाँ पे, जैसे कि आपको पता ही है कि आपका रोल नंबर क्या है, तो आप मान लीजिए कि रोल नंबर यहाँ पे भर दीजिए कि संतानवे नहीं टू एट फोर सिक्स, मान लीजिए एग्जाम्पल पे देख रहे हैं, ठीक है। तो आपको क्या करना है कि टू पे डायरेक्ट बिंद पे, टू बिंद पे ही आपको भरना है। जैसे एट लिखा है तो आप नीचे रोल नंबर भरने के बाद एट कहाँ पे है, एट यहाँ पे है, तो आप एट को भर सकते हैं। साथ ही अगर आप यहाँ पे फोर लिखे हैं तो फोर के जस्ट आप भर सकते हैं, और सिक्स लिखे हैं तो सिक्स के लाइन पे आप यहाँ पे सिक्स पे भर सकते हैं। I hope कि आप समझ गए होंगे। फिर यहाँ पे आप ऐसे भरते जाइएगा और यहाँ पे देखते जाइएगा, ठीक है, फटाफट। फिर ऐसे आपको मिलेगा ही और आप इसी तरह भरिएगा। अब आए आंसर शीट पे, आंसर शीट कैसा रहेगा, तो आंसर शीट इस तरह रहेगा, ठीक है। तो आपको क्या भरना है कि चार ऑप्शन का आंसर शीट होता है, चार ऑप्शन का। तो चार ऑप्शन में आपको उसी के सामने टिक करना है। मान लीजिए कि आपने प्रश्न प्रश्न नंबर दो हल किया, तो आपको क्या करना है कि प्रश्न नंबर दो के सामने वाला कौन अगर सही है, मान लीजिए कि अगर ए सही है तो आप ए को काले पेन से ऐसे भरिए कि बाहर ना जाए और ना ज़्यादा गाढ़ा भरिए ना ज़्यादा कम भरिए, एकदम पॉइंट पे हो। मान लीजिए कि आंसर नंबर आप पचास भर रहे हैं, ठीक है, तो पचास का यहाँ पे डी आंसर हो रहा है, तो आप ऐसे इसको डी को भर दीजिए। साथ ही अगर आप आंसर नंबर एट्टी वन, तो एट्टी वन का सी भर रहे हैं तो आप सी को ऐसे भरिए कि आराम से एकदम पॉइंट पे भर जाए और ना बाहर जाए ना अंदर छूटे। तो I hope कि आप समझ गए होंगे कि मैं क्या कहना चाहता हूँ। यहाँ सिग्नेचर उग्नेचर हो जाएंगे, ठीक है, यहाँ सिग्नेचर भी नीचे हो जाएंगे। और I hope कि आप देख लिए होंगे आंसर शीट कि आंसर शीट के पेपर के एग्जाम पे एग्जाम्पल के लिए मैंने बता दिया कि ऐसा रहेगा। दोस्तों आपने बारहवीं से दिया होगा एमपी बोर्ड से या फिर सीबीएसई बोर्ड से, मगर ये वाला आंसर शीट आपको entrance exam या प्री एग्ज़ाम निकालना है, यूपीएससी, एमपीपीएससी या और कोई अदर एग्ज़ाम, तो इसी तरह का आपको देना पड़ेगा, ठीक है। तो I hope कि आप समझ गए होंगे और वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करना और दोस्तों नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन प्रेस कर लेना। और दोस्तों हमें अवश्य बताना कि ये वीडियो कैसा लगा, आपके लिए हेल्पफुल लगा कि नहीं लगा। अगर आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि आप।
कि आपको किस तरह की वीडियो चाहिए, तो हम आपको उस तरह का वीडियो प्रोवाइड करा सकेंगे। और वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। मिलते रहेंगे हम ऐसे नेक्स्ट वीडियो में ऐसे नई जानकारी के साथ।